Hello everyone, welcome to Law Learning School. आज की वीडियो में हम discuss करेंगे छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन ने एक वैकेंसी आउट की है pcsj की। पब्लिक सर्विस कमीशन के जुडिशरी एस्पिरेंट के लिए एक नई वैकेंसी आई है, 48 वैकेंसीज हैं। अब जान लेते हैं, आज ही अपडेट आया हुआ है, आज ही नोटिफिकेशन आई हुई है। और अब हम जान लेते हैं कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट डेट है, कब फॉर्म फिल होना शुरू होंगे, कब तक फॉर्म शुरू होना, लास्ट डेट क्या है, ठीक है। तो ऑनलाइन आपको आवेदन करना है बारह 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 दिसंबर दो हज़ार बाईस को दिन आ, में बारह बजे से लेकर जो है वो फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे और इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक रात्रि ग्यारह मतलब बारह बजे तक जो है फॉर्म भरना, जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। और साथ ही प्रीलिम डेट जो है वो भी आ गई है कि आपको छब्बीस दो फरवरी, छब्बीस फरवरी को संडे वाला दिन है, उसी दिन जो है हमारा प्रीलिम एग्ज़ाम भी हो जाएगा, ठीक है। इसलिए तैयारी करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, बहुत ही जल्दी दो महीनों का समय है और आपका प्रीलिम एग्ज़ाम हो जाएगा। और साथ ही साथ बात कर लेते हैं, इसकी सैलरी बहुत ही अच्छी सैलरी है, सतहत्तर हज़ार आठ सौ चालीस रुपये से लेकर एक लाख छत्तीस हज़ार पाँच सौ बीस तक सैलरी है। और अब वैकेंसीज है 48, ठीक है। ये भी नहीं बोल सकते कि वैकेंसी बहुत कम है या ज़्यादा है, एटलीस्ट आई तो इतने दिन दिनों के इंतज़ार के बाद हमारे छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन ने वैकेंसीज आउट तो की। अब हम जान लेते हैं कि इसका सिलेबस क्या है। जो हमारा एग्जामिनेशन, इससे पहले एग्जामिनेशन सेंटर कौन-कौन से हैं, तो प्रीलिम के लिए तीन एग्जामिनेशन सेंटर होंगे और मेंस के लिए सिर्फ दो होंगे, ठीक है। और एक बिलासपुर है, एक रायपुर है, एक दुर्ग भिलाई है। ये है हमारा प्रीलिम का एग्जामिनेशन सेंटर। और मेंस के लिए बिलासपुर और रायपुर, इन दो ही सेंटर पर मेंस का एग्जाम होगा। और बोला है कि जितनी वैकेंसीज है उसका सिर्फ टेन परसेंट मीन, जैसे 48 वैकेंसी है तो फोर एटी तक आ, की जो भी कैंडिडेट प्री को क्लियर करेंगे वो मेंस में बैठेंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे हंड्रेड मार्क्स के, हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन होंगे एंड ईच क्वेश्चन को फोर ऑप्शन होंगे, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, ठीक है। और नेक्स्ट है कि ऑनलाइन ऑनलाइन पेपर होगा, जो भी प्रीलिम का एग्जामिनेशन होता है ऑनलाइन। और लैंग्वेज बताई गई है बोथ हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही होंगी, ठीक है, जो मेंस का एग्जाम होगा उसमें, ठीक है। और साथ ही साथ आ, बात करेंगे कि final selection will be on merit base, merit basis पर फाइनल सिलेक्शन होगा। जो भी मैं मेंस में जितने बच्चे क्लियर करते हैं उसके बाद इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में इंटरव्यू फिफ्टीन मार्क्स का तो इंटरव्यू ही होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ रिजर्वेशन भी, भी है, जैसे thirty three percent marks of a viva voce है, मतलब इंटरव्यू के लिए शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी के लिए जो है वो twenty five percent minimum marks होने चाहिए इंटरव्यू में। और साथ ही साथ एक और बात आपको बताती चलूँ कि जो बच्चे, जो कैंडिडेट जो है वो आउट ऑफ chhattisgarh होंगे उनके लिए जो है कोई भी रिजर्वेशन नहीं होती है, क्योंकि ये रिजर्वेशन जो होती है वो ओनली उसी स्टेट के लिए होती है जिसमें जो वैकेंसी आउट होती है, ठीक है। और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि प्रीलिम का में क्या क्या सिलेबस है। तो हमारा सबसे पहले इंडियन पेनल कोड आएगा, कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर आएगा, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर आएगा, इंडियन एविडेंस एक्ट आएगा, constitution in India of India आएगा and transfer of property act TPA आएगा, ठीक है। और कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आएगा, लिमिटेशन एक्ट है, और chhattisgarh के जो लोकल एक्ट हैं जैसे कि हमारा जो chhattisgarh रेंट कंट्रोल एक्ट है, और, और कोर्ट फीस एक्ट है, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट है, रजिस्ट्रेशन एक्ट है, chhattisgarh लैंड रेवेन्यू कोड है और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है एक्ट है 1881 का, chhattisgarh एक्साइज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी, फिफ्टीन का है, ठीक है। ये तो हो गया हमारा प्रीलिम का सिलेबस। साथ ही साथ बात करें कि मेंस में क्या आएगा। मेंस तो आप सबको पता होगा कि रिटन में ही होता है और इसके सिर्फ चार पेपर होते हैं। एक तो हो गया framing of issue and the writing of judgment of civil cases आएगा, 40 मार्क्स का ये पेपर होगा एक, और सेकंड पेपर होगा 40 मार्क्स का ही है जिसमें framing of charges and writing of judgment in criminal cases, एक में सिविल केसेस पूछे जाते हैं, एक में क्रिमिनल केसेस। और तीसरा पेपर होगा ट्रांसलेशन का, इंग्लिश टू हिंदी और Hindi to English, okay, ten ten marks की, और इसमें तीन ही पेपर होते हैं। अदर जो अदर स्टेट हैं उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर तीन ही पेपर होते हैं, अदरवाइज तो बाकी स्टेट्स में काफ़ी ज़्यादा पेपर होते हैं मेंस में, ठीक है। और जो हमारा इंटरव्यू है उसमें मैंने पहले भी आपको बताया कि जो 15 मार्क्स का इंटरव्यू है, ठीक है, और one ratio three number of vacancies जो होंगी वो बुलाई जाएँगी इंटरव्यू के लिए, ठीक है।
बोला है अ कैंडिडेट जो बिलोंग करते हैं अनरिजर्व कैटेगरी के लिए उन्हें सिक्योर करने होंगे marks 33 marks in the interview, ठीक है। और जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी कैटेगरी में आते हैं बैकवर्ड क्लासेस में, उनको 25 मार्क्स लेने पड़ेंगे। और एक और बात इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको पहले भी बताई कि जो ऑनली रिजर्वेशन जो होती है वो सिर्फ हमें उसी स्टेट के, के कैंडिडेट के लिए होती है जहाँ वैकेंसी आउट हुई होती है। जैसे chhattisgarh के जो एस्पिरेंट होंगे उन्हीं को जो है ये रिजर्वेशन मिलेगी, अदरवाइज आउट ऑफ स्टेट जो कैंडिडेट फॉर्म फिल करेंगे उनको ये रिजर्वेशन नहीं मिलेगी, ठीक है। और बाकी आप और भी कुछ जानना चाहते हैं तो आप chhattisgarh की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप इस नोटिफिकेशन को अच्छे से समझ सकते हैं यदि आपको कुछ और भी जानना है। वैसे इम्पॉर्टेंट तो यही था कि आ, कब इसकी फॉर्म जो है भरना शुरू होंगे, कब जो है वो लास्ट डेट है, और इन प्रीलिम का क्या सिलेबस है, मेंस का क्या सिलेबस है, यही है, ठीक है। और साथ ही साथ मैं आपको बताती चलूँ कि मेरे ही यूट्यूब चैनल पर जो है वो जैसे ये Law Learning School है, इसमें मैंने आ, एक एमसीक्यू ऑफ आईपीसी की अलग से प्लेलिस्ट बनाई है और हिंदू सक्सेशन एक्ट जो हिंदू मैरिज जो हिंदू हमारा हिंदू लॉ है उसके भी कुछ एक दो वीडियो बनाई है और साथ में और भी आगे बना बनाऊंगी। और हमारा जो आईपीसी है, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है और जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उसके भी मैंने काफ़ी ज़्यादा जो है वीडियो डाली हैं, आप उसको देख सकते हैं। और एमसीक्यूज जो आईपीसी के करवाए हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यदि आप जो हैं वो मेरे से पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और प्रेस करिएगा बेल आइकन को, ताकि आगे आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं वो आप तक पहुंच सके। Okay, thanks for watching.